Temporary का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Temporary का अर्थ होता है जो परमानेंट नहीं होता उसे हम Temporary कहते हैं, यानी कि अस्थायी कर्मचारी या एडजेक्टिव के रूप में इसका अर्थ होता है अस्थायी, अल्पकालिक यानी कि थोड़े समय का, सामयिक, अनित्य, थोड़े समय का, क्षणिक या कुछ वक्त का। यानी कि जो चीज़ स्थायी नहीं होती या कोई कर्मचारी जो स्थायी नहीं होता उसको हम अस्थायी कहते हैं और इंग्लिश में Temporary कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसका काम केवल अस्थायी है तो आप कहेंगे his job is only temporary, his job is only temporary. या अगर आप ये कहना चाहें कि मुझे एक अस्थायी नौकरी मिली है तो आप कहेंगे I got a temporary job, I got a temporary job. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह विलंब केवल अस्थायी है तो आप कहेंगे the delay is only temporary, the delay is only temporary.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।